हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel GK study centre में। आज का हमारा टॉपिक है जीव विज्ञान। आज हम करेंगे जीव विज्ञान के टॉप 25 क्वेश्चंस। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका शब्द किसने दिया था? कोशिका शब्द किसने दिया था? हमारा राइट आंसर होगा बी, रॉबर्ट हुक ने। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका का पावर हाउस कौन है? कोशिका का पावर हाउस कौन है? हमारा राइट आंसर है बी, माइटोकॉन्ड्रिया। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में प्रोटीन संश्लेषण का स्थान किसमें होता है? किसमें होता है प्रोटीन संश्लेषण का स्थान? राइबोसोम्स में। किसमें होता है? राइबोसोम्स में। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसमें वास्तविक केंद्रक नहीं पाया जाता? इसमें पूछा है कि केंद्रक नहीं पाया जाता। हमारा राइट आंसर है डी, जीवाणु। जीवाणु में वास्तविक केंद्रक नहीं पाया जाता। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए में होते हैं, क्या होते हैं डीएनए में? हमारा राइट आंसर होगा न्यूक्लियोटाइड्स। डीएनए में न्यूक्लियोटाइड्स होते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी सबसे लंबी कोशिका है? सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? तंत्रिका कोशिका। फ्रेंड्स, सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका कोशिका होती है और सबसे बड़ी कोशिका कौन सी होती है? शतुरमुर्ग का अंडा। सबसे बड़ी कोशिका होती है शतुरमुर्ग का अंडा। अगर लंबी पूछें तो तंत्रिका कोशिका, अगर बड़ी पूछें तो शतुरमुर्ग का अंडा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाइसोसोम आत्महत्या का थैला है क्योंकि उसमें है जल अपघटन एंजाइम्स। इसे लाइसोसोम को आत्महत्या का थैला क्यों कहा जाता है? क्योंकि उसमें क्या होते हैं? जल अपघटन एंजाइम्स। हमारा राइट आंसर हो जाएगा ए। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राइबोसोम्स किसके बने होते हैं? अब हमें ये बताना है कि राइबोसोम्स किसके बने होते हैं। हमारा राइट आंसर है सी, आरएनए और प्रोटीन। इन दोनों से मिलकर क्या बने होते हैं? राइबोसोम्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, यीस्ट क्या है? यीस्ट क्या है? हमारा राइट आंसर होगा बी, यूकैरियोटिक। और ये क्या होता है? एक कोशिकीय होता है। यीस्ट क्या होता है? एक कोशिकीय होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभी कवक सदैव क्या होते हैं? सभी कवक, ये कवक है दोस्तों, कवक सदैव क्या होते हैं? हमारा राइट आंसर है डी, सभी कवक मृतोपजीवी होते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, आरएनए की संरचना में डीएनए में उपस्थित थाइमिन के स्थान पर क्या होता है? आंसर है हमारा राइट आंसर डी, यूरेलिस। क्या होता है? यूरेलिस। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से कौन सा सबसे छोटा जीव है? अब बताना है कि इनमें से सबसे छोटा जीव कौन सा होता है। राइट आंसर है डी, माइकोप्लाज्मा। सबसे छोटा जीव होगा माइकोप्लाज्मा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का उच्चतम आवर्धन कितने गुना होता है? कितने गुना होता है? इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी का उच्चतम आवर्धन होता है दोस्तों दो लाख गुना। राइट आंसर होगा डी, दो लाख गुना। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक कोशिका में सर्वाधिक पाए जाने वाले पदार्थ हैं। एक कोशिका में सबसे ज़्यादा कौन से पदार्थ पाए जाते हैं? हमारा राइट आंसर होगा डी, प्रोटीन। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? कोशिका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया? राइट आंसर होगा सी, श्लीडन एवं श्वान ने। कोशिका का सिद्धांत प्रतिपादित किया था श्लीडन एवं श्वान ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि कोशिका के राइबोसोम्स नष्ट कर दिए जाएं तो क्या नहीं होगा? अब इसमें बताना है कि राइबोसोम्स को अगर नष्ट कर देते हैं तो क्या नहीं होगा? तो इसका राइट आंसर होगा कि प्रोटीन संश्लेषण नहीं होगा। Right answer D. Next प्रश्न, न्यूक्लिक अम्ल किसमें होते हैं? न्यूक्लिक अम्ल किसमें होते हैं? हमारा राइट आंसर होगा सी, केंद्रक और कोशिका द्रव्य। केंद्रक और कोशिका द्रव्य में न्यूक्लिक अम्ल पाए जाते हैं।
ठीक है दोस्तों, नेक्स्ट प्रश्न है हमारा, आरएनए का मुख्य कार्य क्या है? आरएनए का मुख्य कार्य होता है, राइट आंसर होगा बी, प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना। प्रोटीन संश्लेषण में सहायता करना आरएनए का मुख्य कार्य होता है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, डीएनए का मूल मात्रक क्या है? डीएनए का मूल मात्रक क्या है? राइट आंसर है हमारा सी, न्यूक्लियोटाइड्स। इसमें फ़र्क है दोस्तों, एक है न्यूक्लियोसाइड्स, एक है न्यूक्लियोटाइड्स। हमारा राइट आंसर होगा डीएनए का मूल मात्रक न्यूक्लियोटाइड्स। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोश कौन सी कोशिका सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है? कौन सी कोशिका सूक्ष्मतम जीवित कोशिका है? हमारा राइट आंसर है सी, माइकोप्लाज्मा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोशिका में भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण कहाँ होता है? कहाँ होता है? राइट आंसर है डी, माइटोकॉन्ड्रिया में। भोजन या ग्लूकोज का ऑक्सीकरण माइटोकॉन्ड्रिया में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोशिका गतिविधियां नियंत्रित की जाती हैं। राइट आंसर है डी, न्यूक्लियस द्वारा। कोशिका गतिविधियां किसके द्वारा नियंत्रित की जाती हैं? न्यूक्लियस द्वारा। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वनस्पति कोशिका तथा प्राणी कोशिका का अंतर किसकी उपस्थिति से स्पष्ट होता है? राइट आंसर है ए, कोशिका भित्ति। वनस्पति कोशिका और प्राणी कोशिका का अंतर बताना है दोस्तों, किसकी उपस्थिति से स्पष्ट होता है? कोशिका भित्ति। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन सी संरचना प्रोकैरियोटिक कोशिका में नहीं पाई जाती? इसमें बताना है कि प्रोकैरियोटिक कोशिका में कौन सी संरचना नहीं पाई जाती। राइट आंसर है केंद्रक झिल्ली। राइट आंसर हो जाएगा सी, केंद्रक झिल्ली। नेक्स्ट प्रश्न है, कोशिका में माइटोकॉन्ड्रिया का मुख्य कार्य क्या है? आंसर हो जाएगा डी, रेस्पिरेशन। माइटोकॉन्ड्रिया का मुख्य कार्य क्या होता है कोशिका में? रेस्पिरेशन। थैंक यू दोस्तों, अगर वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक, शेयर एंड कमेंट ज़रूर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना।